एक वक्त था जब पटियाला की सियासत का केंद्र यहाँ का राजघराना था। यहाँ के राजघराने का पटियाला से छह दशक पुराना नाता है, लेकिन 2022 में पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की हार के बाद राजघराने को अपनी सियासत को बचाने के लिए रियासत के घर घर पर दस्तक देनी पड़ रही है। लेकिन इस बार भी शाही परिवार की बहू परनीत कौर मैदान में है। हालांकि पिछली बार वो कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ी थी और यहां से चार बार सांसद भी रह चुकी हैं, लेकिन इस बार उन्होंने BJP का दामन थाम लिया है। 2014 में उन्हें करारी हार मिली थी, लेकिन 2019 में वो फिर से यहां से कांग्रेस के टिकट पर सांसद बन गई। 2022 में पंजाब विधानसभा चुनाव में कैप्टन अमरिंदर सिंह यहां से चुनाव हार गए थे और उसके बाद से ही लगातार राजघराने की सियासत पर सवाल उठने लगे। ऐसे में 2022 के बाद ये पहला चुनाव है जिसमें राजघराने का असली टेस्ट है। ऐसे में देखना होगा कि पटियाला की जनता क्या अभी भी राजघराने के प्रति अपनी वफादारी को निभाएगी या फिर इस बार राजघराने को यहाँ की सियासत से वो आउट कर देगी।
पटियाला न सिर्फ कैप्टन की खानदानी रियासत रही है, बल्कि उनकी बड़ी सियासत भी यही है। लेकिन फिलहाल तो ऐसा लग रहा है कि पटियाला में कैप्टन अमरिंदर सिंह जैसा लीडर भी BJP को नंबर वन नहीं बना पा रहा और इसकी सबसे बड़ी वजह लग रही है BJP के ऊपर लगा किसान विरोधी होने का ठप्पा।
देखिए, शाम का वक्त है और आमतौर पर देखा जाता है कि गांव में सब बड़े बुजुर्ग जो है वो बैठते हैं इस तरीके से पेड़ के नीचे और अलग-अलग तरह की बातें होती हैं, फिर चाहे वो राजनीति को की हो, घर बार की हो, खेती की हो। ऐसी एक जगह हम पहुंचे हैं, ये सिरकपड़ा गांव है पटियाला का, की लोकसभा क्षेत्र का ही। यहाँ पर जो बुजुर्ग बैठे हैं, नौजवान बैठे हैं, क्या वो चाह रहे हैं, उनका क्या मानना है, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है, क्या नाम है अंकल जी आपका?
हुक्म चंद।
हुकुम चंद जी, ये बताइए कि यहाँ पर आप लोगों ने देखी पटियाला की रियासत, राजा जी देखे, कैप्टन साहब, अब उनकी रानी परनीत कौर जी वो मैदान में है, तो इस बार पटियाला के लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं?
कोई पता नहीं है जी, यहाँ के लोगों का कोई पता नहीं है जी।
हाँ। कुछ पता नहीं है।
नहीं।
क्यों, ये पहेली क्यों बन गया?
<laughs> नहीं, ऐसी बात में नहीं कोई बोल सकते जी।
हाँ। आप सपोर्ट कर रहे हैं, आपको आप आपको लगता है उनको कांग्रेस से BJP में जाना चाहिए था?
नहीं, BJP में जाना तो चाहिए, जब कहाँ चली गई फिर क्या वो वापस आने लगी है वो।
हाँ।
अब तो BJP में रहेगा ही।
हाँ। तो आप नाराज हैं उनसे या आपको लगता है कि नहीं ठीक किया उन्होंने?
हम तो BJP चाहते नहीं।
नहीं चाहते। ऐसा क्यों? BJP से क्यों नाराज है पंजाब के लोग?
जिम्मेदार सारे ही नाराज हैं, ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ हैं, ਸਾਡੀ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੂੰ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਤੰਗ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ।
एमएसपी की मांग है।
ਐਮਐਸਪੀ ਮੰਗ ਹੈ।
पंजाब में जो आम आदमी की सरकार आई है उसने बेनिफिट है उसमें।
क्या बेनिफिट?
हमारा बिल्कुल घर का बिल नहीं आ रहा, ठीक है जी।
जीरो बिल कितने महीनों से जीरो बिल आ रहा है?
कम से कम मैं नहीं जानता, मेरे को तो नौ महीने हो गए।
नौ महीने हो गए।
हाँ जी, बिल्कुल
तो आपको लगता है जो पार्टी फ्री बिजली दे रही है बस उसी पे उसको वोट दे सकते
नहीं नहीं नहीं, ये ये बात नहीं है, जो अच्छा काम करेगा उसको वोट।
हाँ। अच्छा काम क्या किया है? सिर्फ बिजली फ्री देना ही अच्छा काम है?
नहीं नहीं नहीं, बिजली फ्री नहीं, उसने बेनिफिट भी है।
BJP तो खाली राम राम करके आ रही है जी, बाकी तो कुछ है नहीं है। हाँ, बाकी तो यही दो पार्टियां हैं, एक कांग्रेस है, एक केजरीवाल है।
कांग्रेस से उम्मीदें हैं बची हुई अभी पंजाब के लोगों को?
नहीं, हाँ जी, हाँ जी।
कांग्रेस का तो राज देख लिया कई साल।
देख लिया ना, अभी आगे जो कंपटीशन चल रहा है ना, वो कांग्रेस का, मतलब BJP तो खाली अपना योगी और मोदी, योगी और मोदी कर रहे हैं, और तो कुछ है नहीं।
युवा को रोजगार मिल रहा है यहाँ पे? कुछ है युवा के?
नहीं जी नहीं, ना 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 ना।
कांग्रेस कह रही है कि एक एक लाख रुपया जो पढ़ा लिखा युवा है उसको मिलेगा ताकि वो अपना काम शुरू कर ले रोजगार के लिए। आपको लगता है कि कांग्रेस ही देगी?
शायद हो सकता है जी।
मैं क्या जी कोई किसी का नहीं सब मतबल की है दुनिया।
सब मतलब के।
ठीक है, मेरे पास जमीन नहीं हैगी, ਮੈਨੂੰ 45 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕਾਂਗਰਸ ਕੀ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਣਕਾ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
ਕਣ
आपने पैंतालीस साल तक कांग्रेस को वोट डाला।
कांग्रेस को आप आप मैं झाड़ू मेरा हूँ पीछे झाड़ू वाले कहेंगे कहा एक बारी वोट ਪੈ ਜਾਣ ਦੇ तुम्हारा कार्ड बन जाएगा।
हाँ। हाँ।
बीस बारी जाया दे दी हाँ, को, कोई बिल्कुल नहीं बनया हैगा ना, कोई नहीं पूछ।
तो आपने तो एक बार वोट दे दी झाड़ू को, तो बना? तो अब किससे उम्मीदें हैं आपको? आपने तो अकाली दल भी देख लिया।
सब सारे देख लिए, सब मतलब।
मेरा नाम है सूरज भान।
सूरजभान जी, क्या इस बार लग रहा है, किसका सूरज इस बार चमकने वाला है, किसका तारा चमकने वाला है, क्या लग रहा है?
पंजाब के अंदर इस टाइम आम आदमी पार्टी सबसे आगे रहेगी।
ऐसा क्यों लग रहा है?
ऐसा लग रहा है कि पंजाब आदमी ने पंजाब आम आदमी पार्टी ने जो वादे करे थे वो पूरे कर दिए, जो एक दो वायदा रहा वो भी पूरा करेंगे।
क्या वादे पूरे किए, क्या रह गए?
जो वादे पूरे किए गए, जो उसने मतलब बिजली के बारे में कहा था, जमींदारों के बारे में कहा था, नहर के पानी के बारे में कहा था, वो सब पूरा कर दिया। जो भी उन्होंने आज तक कमिटमेंट करे हैं वो तकरीबन तकरीबन पूरे कर दिए, थोड़े बहुत रह गए हैं वो करेंगे।
कांग्रेस तो ये कह रही कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे।
बन सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
नरेंद्र मोदी
नहीं, नरेंद्र मोदी नहीं बनेगा, बिल्कुल नहीं बनेगा।
क्यों नहीं बनने चाहिए?
अभी नहीं बना, दस साल में जो बनाया बनना था वो बन गया, लेकिन अभी जो उन्होंने वादे किए थे, जैसे बोला था पंद्रह पंद्रह लाख रुपए खाते में डालेंगे और दो नंबर का पैसा जो बाहरले मुल्कों में पड़ा है, स्विस बैंकों में पड़ा है, वो निकालेंगे, वो कोई पैसा नहीं निकाला है। जो नोटबंदी किया है उसमें सारा फायदा BJP को हुआ है। इलेक्ट्रल बॉन्ड का जितना भी पैसा है सब BJP के खाते में गया है।